हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। लक्ष्य बैच के फिफ्टींथ सीरीज को लेकर हम आप लोगों के सामने आ गए हैं। सारे क्वेश्चन दोस्तों सिलेक्टेड हुआ मोस्ट इंपॉर्टेंट रखे गए हैं, जिनके आपके एग्जाम में पूछे जाने की पूरी की पूरी संभावना है। एक बात और दोस्तों, आपके एग्जाम्स में स्टेटिक जीके और करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक्स के क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके उनके इर्द गिर्द जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें, ताकि स्टेटिक जीके और करंट अफेयर्स में आप लोग अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों, चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, वन डे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा इसका, चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है लेटराइट मिट्टी, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। एक बात और ध्यान रखेंगे दोस्तों, कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है, बार बार पूछा जाता है, तो काली मिट्टी है और काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन और दोस्तों ध्यान रखेंगे, भारत के उत्तरी मैदानी क्षेत्रों में ज़्यादातर जलोढ़ मिट्टी का विस्तार है, ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जाता है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोनालिसा किसकी कृति है? बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। मोनालिसा किसकी कृति है? राइट आंसर होगा लियोनार्डो दा विंची की। किनकी? लियोनार्डो दा विंची की। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? राइट आंसर होगा अकबर ने, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो है दोस्तों अनुच्छेद उन्नीस वन का का जो भाग है, इसमें दोस्तों प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? आर्थिक नियोजन ध्यान रखेंगे दोस्तों, बार बार पूछा गया, हाईलाइटेड क्वेश्चन है ये। आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो ये समवर्ती सूची का विषय है। और समवर्ती सूची संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया है, ये भी ध्यान रखेंगे, तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। एक दो क्वेश्चन और ध्यान रखेंगे दोस्तों, पूछा जाता है जनगणना किस सूची का विषय है? तो ये केंद्र सूची का विषय, जनगणना केंद्र सूची का विषय है। पुलिस व्यवस्था किस सूची का विषय है? तो पुलिस व्यवस्था दोस्तों राज्य सूची का विषय है। ये क्वेश्चन और बार बार पूछा जाता है दोस्तों, ध्यान रखेंगे आप लोग। शिक्षा को किस सूची में रखा गया है? तो शिक्षा भी समवर्ती सूची का विषय है, यानी आर्थिक नियोजन, शिक्षा ये समवर्ती सूची के विषय है, जनगणना केंद्र सूची का विषय है, पुलिस व्यवस्था राज्य सूची का विषय है। और इन सभी सूचियों का वर्णन भारतीय संविधान की अनुसूची सात में दिया गया है, जिसमें संघ सूची, राज्य सूची व समवर्ती सूचियों का वर्णन है। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो कौन सा होगा दोस्तों? ये तो आप लोग जानते ही होंगे, सहारा मरुस्थल है। अब किस महाद्वीप में पड़ता है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर होगा 22 मार्च को, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अरावली पर्वत श्रृंखला, मोस्ट में क्वेश्चन है दोस्तों, अरावली पर्वत श्रृंखला किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में। और यहाँ दोस्तों विश्व की सबसे अवशिष्ट पर्वतों में इनकी गिनती की जाती है, यानी एक अवशिष्ट पर्वत श्रृंखला, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों, क्वेश्चंस को मिस मत कीजिए। कमेंट करने से वो क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक याद रहते हैं। किसी भी आप एग्जाम में बैठेंगे तो क्वेश्चन याद रहेंगे, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप तुरंत आंसर कर सकते हैं, इसलिए कमेंट करना जरूरी होता है। हमारे क्वेश्चन का रिवीजन हो जाता है, वो क्वेश्चन पूरी तरह से कॉन्स्टेंट होकर हमारे दिमाग में आ जाते हैं। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राज्य में केंद्र का प्रतिनिधित्व कौन करता है? राज्य में केंद्र का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो राज्य में कौन करता है दोस्तों, ध्यान कीजिए आप लोग, तो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। राज्य में केंद्र का प्रतिनिधित्व राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पेरियार नदी किस राज्य में प्रवाहित होती है या बहती है? तो पेरियार नदी किस राज्य में बहती है? केरल राज्य में, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? टाइटन है, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अब यहाँ पर भी आप लोग कमेंट करेंगे दोस्तों कि किस ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है या कौन सा सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह, आप लोग कमेंट करके बनेंगे करेंगे। डिमोस है, अगर डिमोस ही है दोस्तों तो ये किस ग्रह का उपग्रह है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? 16 सितंबर को। ओजोन परत वायुमंडल के किस परत में पाई जाती है ये भी आप लोग कमेंट करके बताएंगे दोस्तों, और यहाँ किससे हमारी रक्षा करती है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सारे के सारे क्वेश्चन दोस्तों हम लोग पढ़ चुके हैं, बार बार देख चुके हैं, कोई भी क्वेश्चन दोस्तों मिस नहीं हो रहा जितने कि आपके टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने, चाहे स्टेटिक जीके के हों, करंट हों, किसी भी तरह से हों। क्वेश्चन है, कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है? हाईलाइटेड क्वेश्चन है दोस्तों, कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना के छाल से, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की राज्य भाषा क्या थी? विजयनगर आप लोग जानते होंगे दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1336 में हुई थी। किसने की थी? हरिहर एवं बुक्का राय नामक दो भाइयों ने की थी। हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम। चार राजवंशों ने यहाँ पे क्रम से शासन किया था, हम लोग पढ़ चुके हैं। संगम वंश, सालू वंश, तुलु वंश और अराविडु वंश। लगभग साढ़े तीन सौ वर्ष तक इन्होंने शासन किया था। दक्षिण भारत का है दोस्तों। और इनकी जो मुख्य भाषा थी, ये क्वेश्चन में पूछा गया जा रहा है, तो कौन सी भाषा थी? तेलुगु भाषा थी, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अब यहाँ पे भी आप लोग ये कमेंट करेंगे दोस्तों, लुई पाश्चर ने किसकी खोज की थी? क्या इन्होंने रेबीज के टीके की खोज की थी या किसी और की की थी? आप लोग कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया है? इंदौर मध्य प्रदेश में। इंदौर मध्य प्रदेश में, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे किया गया है? परमेश्वरन अय्यर को किया गया है। किन्हें? परमेश्वरन अय्यर को। आगे चलेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे भी कमेंट करने के लिए देंगे दोस्तों। विश्व बैंक के इस टाइम अध्यक्ष कौन है? प्रेजेंट में यानी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, योजना आयोग की जगह पे नीति आयोग की स्थापना की गई थी 1 जनवरी 2015 को, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। थोड़ा सा ध्यान देंगे, नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो अरविंद पनगढ़िया थे। प्रथम सीईओ सिंधु श्री खुल्लर, ध्यान रखेंगे। प्रेजेंट में बात करें तो इनके उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी और सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्री वीवीआर सुब्रमण्यम है। ये सारी चीज़ यहाँ से ध्यान रखेंगे। नीति का फुल फॉर्म भी ध्यान रखेंगे दोस्तों, पूछा जाता है एनआईटीआई, ये भी हम बता देंगे, आप लोग को कमेंट नहीं करना है यहाँ पे। नीति का फुल फॉर्म होता है दोस्तों national institute for transforming India. ये पांच क्वेश्चन यहाँ से ध्यान रखेंगे, पूछा जा सकता है। स्थापना, प्रथम उपाध्यक्ष, प्रथम सीईओ, नीति का फुल फॉर्म, वर्तमान में उपाध्यक्ष और वर्तमान में सीईओ। और अध्यक्ष की बात करें दोस्तों तो जो वर्तमान में अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष माने जाते हैं। आगे चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पे, अब आप लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता? राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। इन्हीं इसी कारण से दोस्तों इन्हें गोल्डन बॉय के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये हर प्रतिस्पर्धा में गोल्ड ही लेकर आते हैं। अब ये यहाँ से कमेंट करेंगे आप लोग दोस्तों, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है, ये आप लोग बताएंगे। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में है? वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में है? राइट आंसर होगा 280 में। बार बार पूछा गया वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 280 में है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों 21 से हम लोग रैपिड फायर क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या थी? तो वसुधैव कुटुंबकम थी। उसके बाद दोस्तों लोगो क्या था? तो खिलता हुआ कमल था, दोनों ध्यान रखेंगे। जी ट्वेंटी में अभी तक ट्वेंटी ही देश थे, उन्नीस देश थे, एक यूरोपीय संघ था, लेकिन अब ट्वेंटी वन हो गया है। और इसका दोस्तों जो अध्यक्षता है जो दो हज़ार तेईस की, वो भारत के द्वारा की गई है। नौ से दस सितंबर प्रगति मैदान नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। ये इतना ध्यान रखेंगे तो क्वेश्चन कैसे भी पूछे जाएंगे, आप लोगों को दोस्तों आंसर आ जाएगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ग्रैंड स्लैम यानी कि विंबलडन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ग्रैंड स्लैम विंबलडन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? राइट आंसर होगा कार्लोस अल्कारेज ने। अभी हाल ही में एसएससी एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या में भारत की भागीदारी लगभग कितने प्रतिशत है? तो कितने प्रतिशत है? 17.7%। 2000 की जनगणना से दोस्तों क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पे बात भी कर लेंगे अब हम लोग दोस्तों, एक आप लोग कमेंट करेंगे, कुछ हम बताएंगे। सबसे पहले साक्षरता दर की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा राज्य किस राज्य की साक्षरता दर है? केरल का है। और सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो वो बिहार है। 2011 की जनगणना हो रही है। उसके बाद जनसंख्या घनत्व की बात करते हैं। जनसंख्या घनत्व में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो बिहार का है। और सबसे कम किसका है? तो वो अरुणाचल प्रदेश का है। ये हो गया दोस्तों जनसंख्या घनत्व हो गया, साक्षरता दर हो गया। एक लिंगानुपात पूछा है, लिंगानुपात दोस्तों किस राज्य का सबसे ज़्यादा है? तो वो केरल का है। और सबसे कम किसका है? अब ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। यानी 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है, ये कमेंट करके बताएंगे। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो फिनलैंड है। ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस संस्था के द्वारा स्टार्ट कार्यक्रम की शुरुआत की गई? ध्यान रखेंगे, इसरो के द्वारा की गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, क्योंकि इसरो से इस टाइम जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं आप लोग पूरी तरह से कवर करने का प्रयास करें। थोड़ा सा यहाँ पे चर्चा भी कर लेते हैं। सबसे पहले इसके फुल फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। इसरो का Indian Space and Research Organisation, भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। अब इसके बाद दोस्तों इसका कहाँ पे मुख्यालय है? तो बंगलुरु में है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। 14 जुलाई 2023 को दो बजकर पैंतीस मिनट पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था। हर सेंटेंस पे क्वेश्चन बन रहा है। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो L V M three M four से। उसके बाद 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान थ्री सफलतापूर्वक लैंड हुआ। जिस स्थान पर लैंड हुआ है उसका भी नाम रखा गया है शिव शक्ति बिंदु। हर सेंटेंस से क्वेश्चन है।
उसके बाद एक और है दोस्तों आदित्य एल वन, ये कैसा मिशन है? जैसे चंद्रयान थ्री चंद्रमा का मिशन है, आदित्य एल वन ये सौर का मिशन है, ये भी सफलतापूर्वक इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आठ से दस क्वेश्चन एक क्वेश्चन में दिए हैं दोस्तों। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला पूर्ण ई गवर्नेंस वाला राज्य कौन बन गया है? Current related most important question है दोस्तों, देश का पहला ई गवर्नेंस वाला राज्य कौन बन गया है? तो केरल है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा दोस्तों, प्रमुख समाज सुधारक, यहाँ पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सबसे पहले इसका आंसर तो ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। अब ध्यान देंगे, एक है दोस्तों ब्रह्म समाज, बार बार पूछा जाता है। इसकी स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा कोलकाता में की गई थी। हर सेंटेंस पे क्वेश्चन है। उसके बाद कब की गई, कहाँ की गई, किसने की। उसके बाद दोस्तों एक है सत्यार्थ प्रकाश, एक है दोस्तों आर्य समाज, यहाँ से छः से सात क्वेश्चन है। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में बम्बई में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। इनकी एक प्रसिद्ध कृति है सत्यार्थ प्रकाश, और उन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था। इतना यहाँ से ध्यान रखेंगे। उसके बाद दोस्तों एक है रामकृष्ण मिशन की स्थापना, ये भी बार बार पूछा जाता है। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में अपने आध्यात्मिक गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम से इसकी स्थापना की गई थी। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। कब? अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। ये भी बार बार पूछा जाता है। एक डायरेक्टली पूछ लिया जाता है दोस्तों, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो आत्माराम पांडुरंग ने की थी। किसने की थी? आत्माराम पांडुरंग ने। उसके बाद दोस्तों अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने की थी, ये कमेंट करेंगे। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? क्वेश्चन में ही आंसर है। टोटल इसका मतलब हो गया दोस्तों कि टोटल चौबीस ही तीर्थंकर थे, क्योंकि चौबीसवें एवं अंतिम की बात हो गई तो कौन थे? महावीर स्वामी थे। थोड़ा सा चर्चा करेंगे क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। जैन धर्म में जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव थे, जिन्हें कि जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है। एवं जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे, जिन्हें कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्वेश्चन दो तरह से पूछा जाता है। इनके उपदेश की भाषा क्या थी? तो प्राकृत भाषा थी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। उसके बाद दोस्तों ब्रह्मचर्य की स्थापना किसने की थी, ये भी बार बार पूछा जाता है, महावीर स्वामी के द्वारा की गई थी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये सारे क्वेश्चन है दोस्तों जो कि यहाँ से पूछे जाते हैं। आगे चलेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की थी? भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की थी? राइट आंसर होगा अकबर के द्वारा शुरू की गई थी। किनके द्वारा? अकबर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
अकबर से दो क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन को प्रिपेयर अपने माइंड में रखिए। दो क्वेश्चन हम लोगों ने देखा, इससे पहले देखा था दोस्तों हम लोगों ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था, स्थापना किसने की थी, तब भी अकबर ने करी थी, और ये क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे देखा। अगला क्वेश्चन है और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे भी फुल चर्चा हम लोग करेंगे। मोहिनीअट्टम किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो केरल का है। अब ध्यान से सुनिएगा, मोहिनीअट्टम एक शास्त्रीय नृत्य है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा ये आपका। इसके अलावा यहाँ का एक कथकली भी है, यानी केरल के दो शास्त्रीय नृत्य हैं, मोहिनीअट्टम और कथकली। इसके अलावा एक ओणम है जो कि लोक नृत्य है, केरल के तीन है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद भरतनाट्यम भी एक शास्त्रीय नृत्य है जो कि तमिलनाडु राज्य का है, बार बार पूछा जाता है। कुचिपुड़ी भी एक शास्त्रीय नृत्य है जो कि आंध्र प्रदेश का है, ध्यान रखेंगे। यक्षगान एक लोक नृत्य है जो कि कर्नाटक का है। लावड़ी भी एक लोक नृत्य है जो कि महाराष्ट्र का है। बिहू भी एक लोक नृत्य है जो कि असम का है। सत्रिया शास्त्रीय नृत्य है असम राज्य का। उसके बाद कथक उत्तर भारत विशेषकर उत्तर प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है, ये भी ध्यान रखेंगे। गिद्धा व भांगड़ा ये दोनों लोक नृत्य पंजाब के हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। घूमर भी एक लोक नृत्य है दोस्तों जो कि राजस्थान राज्य का है, ये भी बार बार पूछा जाता है, इसको भी ध्यान रखेंगे। गरबा व डांडिया ये दोनों गुजरात के लोक नृत्य हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये इतना ध्यान रखेंगे दोस्तों तो यहाँ से आप लोगों की क्वेश्चंस मिस नहीं होंगे। उसके अलावा दो और शास्त्रीय नृत्य हैं दोस्तों, उस पर भी बात कर लेते हैं। एक ओडिसी है जो कि ओडिशा राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, एक मणिपुरी है जो कि मणिपुर राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो ये था दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thanks for watching.